हेलो फ्रेंट वेलकम वन सगें टू यूर ए लर्निंग इस्पेस्ट इस पड़ो इंडिया बड़ो इंडिया नमस्कार दोस्तों पड़ो इंडिया बड़ो इंडिया मैं आप सभी एक बार फिर से स्वागत है और आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें कि कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कॉंपिटेटिव इग्जाइम के पॉइंट आफ यू से क्रियेटिड इंपॉर्टेंट वीडियो को रेगुलर वेखने कले हमारे चैनल को सब्सक्राइब परें वास साथ यसाथ एक बैल आइकन भी ह उसे भी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में जितने भी अपडेट्स हम करते रहते हैं वो इजीली आपको मिल सकें लेटेस्ट वीडियो हमारे चैनल के रेगुलर बेसिस पर आपको मिल सकें तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो तो फ्रेंड्स ये पार्टनर्शिप क्या जाता है तो ये अब एक इंट्रमीडियेट लेवल है इसमें आप देखिंगे कि प्रिवियस येर के कुछ कोश्चन्स मैंने इस वीडियो में इंफ्लूट किये हैं जो की एग्जैमिनेशन में पूचे गए थे और किस प्रकार से उनको इसली सॉल करेंगे तो इसका ल तो पिछले जो हम कोश्चन देखते थे उनमें हमें के वल वैल्यू दी रहती थी टाइम पीरियड नहीं में इंचन था मतलब कि अगर दो पार्टनर्स इनवेस्ट कर रहे हैं पैसा तो वह सेम पीरिड के लेंड वेस्ट करते थे लेकिन इस वाले कोश्चन में आब आप द पी ने वो 10 मंट्स क्लिक हैं तो अभी इन कोश्चनों को भी सॉल करना है तो सबसे पहले पार्टनर्शिप है तो आपको रेशो आना ही आना है वो यह पता होगा तो सबसे पहले मैं लिख देता हूँ एक ही वैल्यू ए ने हम पे गिवन है कि ए ने जो पैसा इंवेस्ट कि किया है वो किया है 20,000 रुपीज और यहां कर देता हूँ मैं multiply by 8 months अभी मैं इसे solve नहीं कर रहा हूँ या तो मैं direct 1,60,000 भी लिख सकता था इसमें direct अगर हम multiply करते हैं लेकिन अभी हमें वो चीज नहीं करनी है और यहां पर value लिख देता हूँ मैं B की, B की value है 50,000 रुपीज for 10 months इतना आप सभी को concept clear हो चुगा होगा तो अब यहां पर हम multiply करने के बज़े हम सीधा यहीं से simplify करना शुरू कर देते हैं 1,2,3,4 and 1,2,3,4 अब यहां पर हम पर बज़ गया है 16 और 50 तो इसे और हम simplify कर सकते हैं 2 इस्टू 25 तो अब हम पर बज़ गया है 8 जो हमारा ratio निकल करके आया है वो आया है 8 इस्टू 25 तो यह चीज हमें पता होने चाहिए यह चीज हमारा soul है इस partnership के problems को solve करने का तो 8 इस्टू 25 आ गया है लेकिन यह भी हमारा answer नहीं है इसमें A का share पूछा है अब A की जो value आ गया है जो भी profit होगा उसमें A का share होगा 8 और B का share होगा 25 तो 19,800 हम पर total profit है तो हम में इसको किस प्रकार से निकालना है 19,800 में इधर लिख देता हूँ इन दोनों का addition हम करते हैं और उसे हम by में लिखते हैं तो इनका addition है 33 तो यहां पर आजाएगा अभी हमें लेना है A का हम से पूछा है A का answer तो A का 33 और अब हम इसे simplify कर दिना है और हमारा answer आ जाएगा तो यह होगा 33 इंटू 6 198 होता है multiply 20 लगा दिया बने 8 into 648 So A का जो share है वो होगा profit में 4,800 यह है हमारा final answer इसी परकार से हम B का share लिख सकते हैं 8 की जगा पर 25 की value रख करके और simplify करके फिर हमारे पास B का share भी आ सकता या फिर हम total profit में से A को अगर हम less कर देए के share को तो हमारे पास B का share आ जाता है तो इस परकार से भी दोस्तों question आते हैं examination में और यह method है calculation को बहुत कम करके और without any mistake आप accuracy के साथ किस परकार से answer निकाल देते हैं So next question a friend X started a business by investing rupees 30,000 after one year why joined him with the capital of rupees 80,000 after three years they earned a profit of rupees 25,000 what will be the share of X in the profit तो यह question previous examination में पूछा जा चुका है तो इसे solve करते हैं Simple सी चीज है दोस्तों कि X ने start किया है business जो किया था वो 30,000 रुपीज से किया था और जो profit वो mention कर रहे हैं वो after three years का कर रहे हैं तो पहले X ने start किया था business इसलिए यह confirm है कि X ने business तीन साल run किया है तो यहाँ पर मैं X की value प्लस उसका time period लिख देता हूं multiply by अब three years को हम कैसे लिखेंगे 36 months तो यहाँ से एक चीज की layer हो चुकी है अब निकालना हमने ratio ही है क्योंकि जबी भी हमें profit निकालना है दो परसंस में profit divide करना है तो वो ratio के through ही होगा after one year अब second part start होता है question का after one year Y joined with him with a capital of rupees 80,000 तो सबसे पहले मैं Y की capital लिख लेता हूं 80,000 okay then Y ने after one year join किया है X के जब X business start कर चुका था उसके एक साल बात यानि अगर X ने तीन साल business किया है तो Y ने दो साल business किया है क्योंकि हमें जो profit दे रहा है वो तीन year का दे रहा है तो दो साल business का मतलब हो गया 24 अब इसे दोस्तों वहीं से multiply ना करते वही है अगर आप multiplication करें देगा calculation लेंदी हो जाएगी तो यहीं से हम इसे divide करना शुरू करते हैं 1234 कट गए 1234 यहां इसे cancel हो गया देन 1234 यहां तो हम पर क्या बचा है 339 यह आगे हमारे पास X का शेर और यह आगे हम पर Y का शेर अब हमें टोटल प्रॉफिट दिया है 25,000 अफ्टर 3 तो हमें X का शेर निकालना है और अपन में आपको पताईए कि हम पूरे शेर जो इन दोनों की joint value होती है वो लिखते हैं तो 9 फ्रस 16 हो गया 25 और अगर हमें X का शेर निकालना है तो हमें whole जितना profit भे रखा है उस पूरे को यहां पर लिखना पड़ेगा यह हो गया 25,000 तो 25 इजी हो गया यह 1 और यह हो गया 1000 तो X की जो value है वो आ गई 9,000 और इसी परकार से अगर हम Y की निकालना चाहें तो Y की है 16 तो इसकी जगा पर 9 की जगा पर हम 16 करेंगे 16 तो 1000 तो 16,000 और इस पर गार हम एजीली वाय का प्रॉफित निकाल सकते हैं तोटल प्रॉफित में से या फिर हम डिर्क 9 को माइनस कर सकते हैं 25,000 से तो रिमेनिंग जे होगा वाय का प्रॉफित आ जाएगा next question a friend a and b started a business in partnership investing rupees 20,000 and 15,000 respectively after 6 months she joined them with rupees 20,000 what will be b's share in total profit of rupees 25,000 earned at the end of 2 year तो दोस्तों इसमें a, b, c, तीन friends के जो partnership है और investing value है वो दे रिकिये और इस परकार के question जो 3 होते हैं a, b, c, तीन लोगों की value यो दी होती है इससे related question अधिकतर आते हैं examination में और जो ये type का question है ये अधिकतर देखा गया examination में मेरा खुद का experience है, खुद का observation है कि इस परकार की question अधिक आते हैं examination है तो अब इससे solve करते हैं और very simple method से करना शुरू करते हैं तो अब इसमें दिया है कि two year आप पीछे से start कीजिए इस question को दो साल के बाद क्या profit होगा, जो profit दिया है वो किस B को क्या share मिलेगा दो साल के बाद तो A और B ने तो पूरी value पूरे time play invest की है, तो यहाँ पर पहले मैं A की value निकाल देता हूँ यहाँ पर A का share है 20,000, तो साल का जो दो साल का हो गया 24 months, तो यह आगी A की value और B की आगी इसी type से 15,000 क्योंकि B ने भी दोनों ने साथ में business से start किया है, तो B की value भी आ गई for 24 months, अब जो question कहता है according to the question कि जो C ने invest किया है, पहले तो C की investment लिख देते हैं 20,000, 20,000 for how many months, after 6 months, यह कह रहा है कि after 6 months C ने start किया है, तो 24 में से 6 months ही ने हम कम कर देंगे, तो हमारे पास आजएगा 18 months, तो जो C ने invest किया है, 20,000 वो 18 months के लिख रहा है, तो अब हम यही से इसको काटना शुरू करते हैं, एक दो तीन, एक दो तीन, यह तो सिंपल था, 5, 4, 5, 3, and 5, again 4, और यह कर जाएगा 6 से, 6, 3 जा 18, 6, 4 जा 24, and 6, 4 जा 24, अब चारों में, तीनों में हमारे पास 4, 4 का मेंना, तो 4, 4 को हम और यहां से डिटक कर देंगे, तो फाइनल हम पर जो इनका रिशो आजएगा, वो आजएगा, 4 is 2, 3 is 2, 3, और इन तीनों की जो टोटल वेल्यू होगी, वो होगी 10, यानि कि 10 is equal to our total profit of rupees 25,000, तो अब निकालना अज़सान है, हम से मांगाए B की वैल्यू, B का share है 3, a total profit of 10, और जो profit हम पर है, 25,000, तो यहां से question बहुत easy हो जाता है, 10 से 10 कैंसल कर, 75, और पीचे, 2,000, तो जो B का जो total profit में से investment है, जो share है वो होगा, 7,500, So friend, if you found this video helpful, kindly like this video, share this video with your friends on social networking sites, do subscribe this channel for more important updates and click the bell icon to get notified easily, you can write us on pindyabindia at the rates email dot com for any query, help or suggestions and thanks for watching this video.